हाय दोस्तों, मैं TEHZEEB Fathima कक्षा दस की विद्यार्थिनी हूँ। आज मैं आपके सामने पैसे की कहानी लेके आई हूँ। मुझे पता है कि आप कहानियाँ सुनना पसंद करते हैं। लगभग 9000 एसी पैसे बिना समय लोग अदला बदली की प्रक्रिया का उपयोग करके चीज़ें खरीदते थे। उस प्रक्रिया को बार्टर सिस्टम कहते थे। इसमें यह होते थे कि जब आप सेब देंगे तब नारंगी मिलेगा, जब आप गाय देंगे तब बराबर मात्रा में गेहूँ मिलेगा। लेकिन बहुत जल्दी उन्हें कई तरह की दिक्कतें सामना करना पड़ा, जैसे विनिमय की वस्तुओं का एक समान मूल्य होना आवश्यक है और कुछ चीज़ बहुत भारी थे, तब तक चाइना कौरी शेल्स का उपयोग करने लगा। लेकिन पश्चिम को ये मालूम नहीं था। वो लोग सोना और चांदी जैसे लोहे को अपना लिया, परंतु लोहे भी बहुत भारी थे। 600 एसी में सोने के छोटे छोटे सिक्के अस्तित्व में आए, इसलिए इसे इधर उधर ले जाना थोड़ा आसान हो गया। सिक्के को तोला गया और उस पर मुहर लगाई गई ताकि उसका एक विशिष्ट मूल्य हो। फिर से लोगों को अपनी यात्रा के दौरान बहुत सारे सिक्के ले जाने में कठिनाई महसूस हुई। इसके वजह उन्होंने इसे सुरक्षा के लिए बैंकों में रखना शुरू कर दिया। उन्हें सुरक्षा के रूप में कागजी चालान प्राप्त हुए। यह चीन में 800 डीसी में थे। बाद में कागज़ में चांदी के पन्ने, पानी के निशान और कई अन्य सुरक्षा विशेषताओं के साथ जटिल रूप से डिज़ाइन करना शुरू किया। उनका आकार छोटा कर दिया गया ताकि यह हमारी जेब में फिट हो जाए। पैसे का आदान प्रदान जारी रहा। 1950 में क्रेडिट कार्ड विकास में आया, जिसका अर्थ है कि पैसे के लिए सभी कागज़ ले जाने की आवश्यकता नहीं है। हाल ही में सन 1999 के दौरान बेहतर कंप्यूटर टेक्नोलॉजी के साथ मोबाइल बैंकिंग में उछाल आया। इससे हम समझ सकते हैं कि जैसे जैसे इंटरनेट टेक्नोलॉजी बढ़ते हैं, आपकी उत्पाद भुगतान करने के लिए वहाँ रहने की ज़रूरत नहीं होती है। आजकल कागज़ी पैसे और सिक्कों का उपयोग करना लेन देन का केवल दो प्रतिशत है। शेष लेन देन इलेक्ट्रॉनिक, मोबाइल, ऑनलाइन और क्रेडिट कार्ड से है। एक सेकंड के एक अंश में लेन देन करने में मदद करता है। डिजिटल टेक्नोलॉजीज नई मुद्राओं को सक्षम कर रही है। इसे हम cryto currency कहते हैं। Bitcoin, Litecoin, Ethereum, the billion coin वगैरह प्रसिद्ध cryto currency है। वे कौरी शेल से अलग कुछ नहीं है। पैसे की कहानी से हम समझ सकते हैं कि पैसा एक शेल, धातु का सिक्का या कागज़ का टुकड़ा हो सकता है और पैसे का मूल्य इसे बनाने के लिए प्रयुक्त सामग्री के भौतिक मूल्य पर निर्भर नहीं करता है। विनिमय के रूप में स्वीकार की जाने वाली कोई चीज़ पैसा है। धन्यवाद साथियों, फिर मिलेंगे।